वेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक मान यूट्यूब चैनल, MS Maths, हम अप्लोड करता हूं, BSC Mathematics and Physics Related Video Lectures. So Statistics, BSC, Mathematics, या BSC, जो BA Mathematics होता है, उसके लिए जो Important Questions है, उसमें आज हम बात करने वाले हैं, कुछ Important Questions for Common Catenary. Common Catenary से Related Important Questions को मैं यहाँ पर देखेंगे और बहुत Important Questions है, जो कि हर बार exams में बूचे जाता है, सो बात करते हैं, यहाँ पर Unipotent Questions, like these are the examples of the book, then यहाँ पर हम इसके Questions को देखेंगे, Question के साथ में, Diagram के साथ में, हम उसका Derivation यहाँ पर करेंगे, like Question को Prove करेंगे, जो भी Question कहा रहा है. सबसे पहले हमारे पास में जो Question है, that is the Question No.1, and यह कहा रहा है कि Question में, कि if a Uniform Chain of a Length L, एक Uniform Chain है, जिसकी Length यहाँ आपर कितनी है, L आपको गिवन है, is to be suspended from two points A and B, okay, जब यह A and B से suspended होगी, तो वो obvious है कि Catenary बनाएगे, करेंगे, and it is in the same horizontal, वो एक same horizontal में है, okay, तुसरा है कहा रहा है, so that either terminal tension is n times, okay, यह कहा रहा है कि the terminal tension n times है, at the lowest point, तो lowest point वोसकी जो terminal की tension n point है, तो आपको एप्रूब करना है, show that the span must be this, यह जो है, वो इसका span होगा, तो देखो, आप यहाँ पर span का होता है, सबसे पहले वो समझना है, span का मतलब होता है, कि यह वाली जो distance होती है, इसको हम कहते है 2x, like हमने इसको x माना, इसको x माना, okay, तो जो यहाँ पर से, जो यहाँ पर इसका expansion होता, यह कितना यहाँ से चोड़ा है, distance between a point and b point, these are the substantive points, these are the fixed points, which contain the chain, okay, वो chain को यहाँ पर लटका रखे हैं, और फिर उसको वाहाँ से हमने fix कर रखा है, तो कहने का मतलब हो गया, कि यह हमने a point लिया, यह b point लिया, इस पर यह चेंज हो है, वो यहाँ से a, c, b एक chain एक common category बना रही है, और यहाँ पर इसकी length, जो टोटल length कितनी होगी, l होगी, इसलिए यह part l by 2 हो गया, और दूसरा part l by 2 हो गया, अब क्या होता है, कि अगर हम यह लेके यहाँ तक की distance, यानि की directrix है, इसको हम क्या कहता है, directrix कहता है, directrix तक की distance है, वो y हो गई, और यहाँ से यहाँ तक की distance है, वो c है, इस type से, आपको यहाँ पर यह जो general बात है, common category की वो आपको ध्यान होनी चाहिए, यह t naught जो है, वो minus x direction में लग रहा है, और इसके component औ कैसे करेंगे, यहाँ पर हम सबसे पहले बात करते हैं, first question में, जो हाँ को spend find करता है, उसके solution की, तो solution यहाँ आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको यह given कहा रहा है, कि the tension is end times, कौन सा tension, the terminal tension is end times at the lowest point, lowest point पे terminal tension, यह जो टेंसन है, वो terminal tension, यह terminal है, उसकी tension का end times है, तो given हम को य कह रहा है, कि T, जो है, वो end times of T, नॉड है, यह आपको यहाँ से मिल गया, यह जब मिल जाता है, तब हम क्या करेंगे, इन दौन और tension को equilibrium में रखेंगे, लाइक एक relation होता है, और वो relation यह होता है, कि किसी भी point के लिए, किसी भी point के लिए, जो आपका tension होता है, वो tension किसके proportional होता है, उस point की directrix से height, मतलब क्या होगे, यह y, तो यह इसके proportional होता है, तो proportional होने का मतलब क्या होगे, यह एक relation है, और इसमें constant जो आता हो, क्या आता है, w आता है, w जो है, वो weight पर unit length है, like weight है, इसका जो यहाँ से यह पा पार्ट देख रहे है, इसका length है, यहाँ पर जो आपको language लिखना है, वो आप पूरा language यहाँ पर लिख सकते हैं, कि A, C, B, जो है, इसका length जो हमको हमने consider किया, वो L है, और जो C यह पार्ट है, उसका length हमने L by 2 consider कर लिया है, और यह catenary का form कर रहा है, आप पूरा language में लिख स आप उठा के यहाँ रख दीजिए, तो यह हम यहाँ रख देंगे, तो यह क्या मिल जाएगा, this is equation number 1, and this is equation number 2, तो हम क्या करेंगे, put in equation number 1, तो हम equation number 1, तो हम equation number 1, value put करेंगे, तो यह हो जाएगा, W, Y, G, equals to N, और यह T not, जो होता है, आप ध्यान से देखें, यह T not, T, यहना क्या कंसिलर करता है, यह यहाँ से तक length C है, तो उसका जो weight होगा, यह वाला जो होगा, वो W, C के equal हो जाएगा, यह भी relation होता है, हमने हमारे previous videos में सारे points को सबको discuss कर रखा है, आपको videos भी playlist में जाके देख सकते हैं, तो यह जो T not होगा, and हम यहाँ लग देते हैं, कि T not जो ह value C के equal हो जाएगा, तो यह equation number 3 हो जाएगा, दोनों relation को हमाँ put करेंगे, तो आपको यहाँ पर Y का value मिल रहा है, N into C, यह क्या हो गया, Y का value हो गया, इसको हम देदेंगे equation number 4, तो Y का value आने से क्या हो जाएगा, हम क्या करेंगे यहाँ पर, Y का value आने से हमको क्या निकालना, X निकालना देखो X निकालना और X का एक relation होता हम हम जनरली उसी पर बेस्ट काम करेंगे ना तो देखो X का relation होता है कि इस पांज जो होता है X A यानि कि हम X के general relation की बात करता है तो वो होता है C log of sec sin plus 10 sin ये एक relation होता है हमको काम क्या करना हम कैसे कर रहा है वो भी तो समझ माना चाहिए तो हम क्या करेंगे इस relation का use लेंगे तो उसके लिए हमको क्या चाहिएगा sec y and 10y चाहिएगा देखो sec y हमको मिल गया था हम 10y बिल्कुल easily count यहाँ पे calculate कर सकते हैं तो उसके लिए मैं क्या करूँगा यहाँ पे relation लोगा और वो relation क्या हो जाएगा कि हम यह जानते हैं by the relation y is equals to c sec sign यानि कि y अमारे पास में है हमको find sec sign करना तो y और sign का relation होता है y is equals to c sec sign और यह value आपको क्या हो जाएगा यहाँ पे अगर मैं इस value की बात करता हूँ तो y is equals to यह हो जाएगा y की value हम यहाँ पे n से रख देंगे तो यह हो जाएगा n c is equals to c sec sign हो जाएगा और यहा इसमें यहाँ पे value put कर रहे हैं अब हम क्या करेंगे यह हमारे पास में n का value आ गया तो हम यहाँ पे क्या करेंगे एक relation लगाएंगे देखो उस relation को ध्यान से समझना कि आपके पास में length arc length कितनी है यहाँ अगर मैं arc length की बात करता है तो arc length L by 2 L by 2 arc length that is the like s इसको में यहाँ प क्यों लगा रहे हैं यहाँ पे कि जो length है हमारी और वो length से constant है यहाँ पे c जो है यहाँ से यह जो c की value आ रहे हो c की value को remove करना है like actual में हमको find क्या करना है यह यह चीज find करना है तो generally हमारे पास में क्या आएगा यहाँ पे c आ जाएगा 1 plus 10 square plus 1 is equal to that is the sec square sin अगर मैं यहाँ लिखता हूँ तो यह जो value है वो आपके पास में n है तो यह n square हो जाएगा आपको क्या value निकालना है 10 sin का value निकालना है तो यह हो जाएगा root of minus 1 तो यह आगया आपके पास में 10 sin तो यह हो गया equation number 6 अब हमको चाहिए c का value आप इससे निका सकते हैं तो यह क्या हो जाएगा अब हम लिखेंगे at point like a a point की बात करता हूँ यह हो जाएगा y a square is equals to s a square plus c square देखो y a का मतलब यह हम इसी distance को कहेंगे यह कह देता है और यहार यह जो arc लेंद ना c a arc लेंद इसी को हम क्या कहेंगे sa कहेंगे तो हम इनकी values को यहाँ put करेंग तो यह आ जाएगा आपके पास में अब देखो y a लेक हम गो क्या करना y a find करना y a की value क्या है y की मैं अगर बात करता हूँ तो क्या हो है n c a तो यहाँ पर क्या हो जाएगा n into c square और square हो जाएगा इसकी value हमारे पास में l by 2 है तो यह हो जाएगा l square by 4 plus यह हो जाएगा c square is equal to l square by 4 plus यह हो जाएगा c square अब हम इसको इदर लाएंगे तो c square common आ जाएगा तो यह हो जाएगा यहाँ पर n square minus 1 is equal to l square by 4 हो जाएगा तो यह हो जाएगा c की value आएगी वो आजाएगे root में l upon यह हो जाएगा 2 root यहाँ पर आजाएगा n square minus 1 यानि कि l square था वो l बन गया 4 था जो 2 बन गया और यह root में आ गया यह हमारे पास में आ गये equation number 7 अब हम क्या करेंगे इस वाले relation का यूज करके विलकुल easily x की value find कर सकते हैं तो यार हम जानते हैं कि by the relation x is equals to that is the x is equals to c log of sec sign plus यह हो जाएगा 10 sign it means हम जब इसकी value को यहाँ put कर देंगे put all these values from equation number 7 like 5 7 and like 5 6 and 7 यह जो ना 5 sum इसकी value रखेंगे 6 sum इसकी value रखेंगे और 7 sum इसकी value रखेंगे तो क्या लिखेंगे by equation number 5 6 and 7 and 7 sum इन सबकी values को यहाँ put करेंगे तो यार वो value आपको यहाँ पे मिलेगी यह value आ जाएगी आपके पास में हम इनको put करेंगे तो यह हो जाएगा c की value रखें 1, ओके आगे क्या हो जायेगा यहां पे log of, यह आ जायेगा, sack की value n है, plus इसकी value क्या हो जायेगी, n square minus 1 हो जायेगा, और यह क्या हो जायेगा, 2, अब देखो आपको span fine करना ना दिए तो किस की value x a की value आ गई, अब हमको क्या करना है, span अगर fine करना है, तो span जो होता हो, this करेंगे तो जो ही twice करेंगे यह two से वो two cancel हो जाएगा तो यार final result आपके पास में आएगा यहाँ पे l upon like this is the n square minus one log of n plus root of n square minus one है यह आपको prove करना था और यह यहाँ पे लिखा है तो यह हमको ऐसे prove करना था तो I hope आपको यह जो first question है वो अच्छे से समझ में आया होगा नाव हम यहाँ पर बात करते हैं second question के बारे में तो दिखो second question क्या है second question है कि so that so that the length of an endless chain which will hang on like which will hang on this is on okay which will hang on circular pulley of a radius e एक circular pulley पे इसको लपेटा गया है ठीक है लटका एक्चुली endless string को यहाँ पे लटकाया भी गया है और लटकाने के बाद में उसको लपेटा भी गया यह चीज आपको ध्यान में रखनी है ठीक है और radius कितनी है उस पूली की पहले तो लटका दिया है फिर हमने क्या क्या इसके two third part को उस पे लपेट भी दिया है तो एक तो circle बना रहा है दूसरा क्या कर रहा है नीचे वाला part उसमें catenary बना रहा है तो दो चीजें आपको इसमें लेनी पड़ेगी दो concept का आपको ध्यान रखना पड़ेगा फर्स्ट कंसप्ट आपको सरकल के बारे में सरकल से एंगल करना आना चाहिए तूसरा आपको catenary का नॉलेज़ होना चाहिए वो सारा इसमें देखेंगे एंड यह कह रहा है कि जिसकी circumference क्या होगा आपको क्या को समझना से पहल है मैं आपको इसके एंगल की calculation बताता हूं देखो सबसे पहले था एक कहना क्या चाह रहा है तो हम बात करता है according to question according to question यह कह रहा है question कि यहां पे आपको जो AMB part देखा रहा है यह तो नीचे लटका दिया यह इसका एक पार्ट हो गया दूसरा पार्ट हो गया नीचे वाला लटका वाला पार्ट हो गया ऑकि अब दूसरा यहां से लपेटा गया मतलब यह वाला because इसकी radius कितनी है, इस circle की जो radius हो कितनी है, a radius है okay, तो a radius का यह circle है तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कि r is equals to a like a radius है, और यहाँ से हम बात करते है a m b की, तो a m b का मतलब हो जाएगा the part of chain which is the part of chain which is like wrap on the this, okay, which is like wrap like, ऐसा कह सकते है, वो उसके उपर लपेटा गया, या बांदा गया, ऐसा, which is like like tie on this, okay, तो यह आपको समझना है, तो यह जो उसके touch में है, इसके contact में है, हो देखना है आपको, तो यहाँ से यह जो touch में part हो कितना कहा रहा है, कि 2 by 3 2 third of circumference, that is the 2 by r, r मतलब e, okay, इसको जब लिखेंगे, तो क्या हो जाएगे, यह 4 by 3 by a हो जाएगा, यह हमारे पास में किसकी value आगई, a, m, b जो arc है, like यह वाला जो arc है उसकी value आगई, okay, हमको क्या पूछ रहा है, total circumference, तो यह एक part हमारे पास में आगिया, equation number one, अब हमको यह नीचे वाला part find, यह वाला part find करना है, तो यह हम find करेंगे, इस catenary की help से, उसके लिए अपने को काम करना है, तो यह तो हो गया हमारा equation number first, तीक है, अब हम क्या करेंगे, next part के लिए काम करेंगे, तो next पर point A है, अब लगी catenary का question बन गया, अब यहां पर क्या ज्यान देना है, इसके बीच में catenary है, catenary lowest point जो क्या c है, इसके बीच की distance c है, यह directrix हो जाएगी, यह angle of tangent हो जाएगा, अब 60 degree कैसा है, हम यहां पर समझता है, देखो यहां पर, जब भी हम किसी circle की बात करते हैं, तो उसके center से, उसके circumference पर जो angle सब्स्टेंट होता है, वो 90 degree होता है, अब जूए अगर वो two third part पर आ जाता है, जूए अगर वो two third, sorry, one third part पर आ जाता है, यह जो है वो इसका one third part होगा, यहां पर o dash जो है, वो one third part पर है, अब कैसे है, उसको समझें, यहां पर हम बात करता है, angle a o dash n की, तो a o dash n जो है, like, sorry, a o dash b, a o dash b, यह जो पूरा angle है यहां पर, यह पूरा angle कहां पर होगा, आपको यह ध्यान रखना है, तो हम क्या करते हैं, इसको इस type से लेता है, क्योंकि देखो, क्या होता है, कि circle की tangent है, यह वाली जो tangent है, यह वाली l line जो इसके tangent है, अब tangent से यहां पर जो angle drop होगा, वो 90 degree होगा, tangent से यहां पर 90 degree angle drop हो रहा है, और आपको क्या find करना है, यहां से यह वाला triangle, इस triangle की value find करनी है, tangent से ये 90 degree drop हुआ ये वाला again 90 degree हो जाएगा और आपको क्या करना है ये angle और इसके बाहर वाला angle यानिकि ये वाला angle find करना है तो हम कैसे करेंगे इसको यहाँ पैसे समझेंगे कि ये जो angle आप देख रहे हैं ये क्या होगा 1 by 3rd ये actually geometry से होता है 1 by 3rd of 2 pi यानिकि पूरे 360 जो है 360 का क् by 3rd part हो जाएगा it means ये 120 degree आजाएगा अब ये 120 है it means हम क्या कहेंगे कि angle NO-A जो है वो कितना हो जाएगा 60 degree हो जाएगा अब ये जब 60 degree है और दूसरा 90 degree है तो क्या हो जाएगा 60 degree प्लस 90 degree प्लस x यानिकि ये वाला जो angle है यार इसको count कर रहा हम यहाँ यह x लैट कर दिया मै is equals to कितना हो जाएगा 120 हो जाएगा ये एक्स की value हमको क्या मिल जाएगी 30 degree मिल जाएगी अब actually हमको count क्या करना हमको तो ये वाला angle चाहिए इसको हम क्या कहते है sign कहते है that is the angle of tangent तो ये वाला जो angle आएगा ना इसको हम कह देता है L A like P तो हम यहाँ पर लिख देता है angle L A P जो होगा angle of tangent जो होगा या फिर हम sign लिख देता है ना यार sign angle जो होगा वो क्या हो जाएगा sign angle हो जाएगा 90 minus जाना इस तरफ ये 90 लाइक उपर भी करतो ये 90 है तो क्या हो जाएगा 90 में से आप अगर 30 को less करते हैं तो आपके पास में क्या आ जाएगा ये 60 degree आ जाएगा अब हम क्या करते हैं हमारे पास में एंगल आ गया और ये क्या हो जाएगा angle of tangent जो की directrix पे like directrix पे सबस्टेंड होती है अब हम क्या करते हैं यहाँ पे लिखते हैं by triangle by triangle n o dash a अब हमने by triangle n o dash a से क्या किया है हमने यहाँ पे na का value find किया है तो देख सकते हैं आप यहाँ पे na का value क्या होगा ये triangle इस प्रकार है देखो आप यहाँ पे यह triangle ऐसे है अब ये वाला जो है वो इसके लिए क्या हो जाएगा radius हो जाएगा ये क्या हो जाएगा angle 60 degree हो जाएगा ये 90 degree हो जाएगा हम यहाँ से na find करना चाहते हैं तो na अगर मैं यहाँ से find करूंगा तो उसके लिए क्या हो जाएगा देखो अब na अगर मैं find करता हूं यहाँ से na का value आ जाएगा यहाँ यहाँ पर यानिकि हम जो उस पर perpendicular drop किया गया उसकी value की बात कर रहे तो क्या जाएगा 60 degree हो जाएगा तो na का value क्या आ जाएगा a root 3 by 2 यह आगए आपके पास में a का value अब हमको क्या करना है यहाँ से यह हमारे पास मागए अब ऐसा कर क्यों रहे हैं आप देखें यहाँ पर actually क्या हो रहा है कि catenary जो बन रहा है a and b के बीच उसका lowest point c है हम नहीं यहाँ पर क्या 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 है यह इने क्या हो गया इसका लाइक स्पान भी यहां से फाइंड कर सकते हो यहां पर एक relation यहां से इसपान का जो formula भी मैंने आपको first number question बताया था कि इसपान का जो formula हो तो x is equals to क्या होता c log tan sign प्लस क्या होता है sack sign हम इस value का use कर लेंगे तो यह x x like na तो na की value आ जाएगी यहाँ पर यह हो जाएगा c log e हो जाएगा tan 60 degree प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पर 60 degree हो जाएगा इसकी value हमारे पास में a root 3 by 2 मिल रही है और यह मतलब यहां से c का value मिल जाएगा आपको c का value तो यह हो जाएगा log और इसका relation का use कर रहा है ना यहाँ पर और यह आजाएगा tan 60 degree like a root 3 हो जाएगा और यह हो जाएगा 2 अब हम इसको यहाँ से c की value निकाल लेते हैं तो यहाँ जो c का value आएगा वह आजाएगा a root 3 a root 3 upon यह हो जाएगा यहाँ पर a root 3 हो जाएगा और दूसरा आपके पास में जो value आएगी a root 3 into यह आ रहा है आपके पास में a root 3 into 2 यहाँ से अगर मैं निकी लिखूंगा तो यह हो जाएगा 2 log of root 3 plus 2 यह value आपको यहाँ पर बिल रही है अब हमको क्या करना इसको simplify करना अब हम इसको यहाँ पर simplify कैसे करेंगे देखें यहाँ पर कि जो catenary की length है वो कितनी consider क्या इस like 2s catenary की length को हमने क्या कह दिया 2s consider कर लिए आप catenary की पूरी length हो जो है 2s के equal है 2S कह दो, यह वाला यहां से यहां तक का जो part S हो गया, तो यह आप 2 AC कह दो, यह 2S कह दो, अब यहाँ पे एक relation होता है, उस relation से हम यहाँ पे इसकी value find करेंगे, तो, क्या-क्या find करेंगे, वो value देखें आप यहाँ पे, और वो relation क्या होता हमारे पास में S है हमारे पास में यहाँ पर जो value है C की वो value है अब हमको calculate का करना circumference का नीचे वाला हमको क्या करना A C B count करना है एक relation होता है न साइ या एंगल आपके पास में है और S भी है साइ भी है और S भी है तो हम क्या कर सकते हैं इसको यहाँ से the length हमने consider कर ली है the length of catenary तो catenary की जो length है वो length आपको मिल रही है 2S और अब हम क्या करेंगे एक relation हम यहाँ use करेंगे that is the S is equals to C 1060 degree यह क्या होता है catenary की intrinsic equation होती है अब अगर मैं दोना तरफ 2 से multiply कर लेता हूँ तो यह 2 से multiply करना पर क्या हो जाएगा यह 2S हो जाएगा तो 2S is equal to 2S का मतलब क्या हो गया ACB catenary की length हो जाएगी is equals to क्या हो जाएगा यहाँ पर 2 into C की value क्या है A root 3 upon यह क्या हो जाएगा 2 log of root 3 plus 2 हो जाएगा and then 2 से 2 cancel हो जाएगा तो ACB की value क्या मिल जाएगे आपको यहाँ पर 1060 लिखेंगे 1060 का value हो जाएगा root 3 हो जाएगा नीचे आजाएगा log of root 3 plus 2 हो जाएगा and then यह हो जाएगा ACB is equals to A into 3 like 3 यह लिख देते हैं यहाँ इसको यह क्या हो जाएगा 3A upon यह हो जाएगा log of root 3 plus 2 हो जाएगा अब यह हमारे पास में ACB आ गया है अब हमको क्या करना है इसको simplify करना तब हम कैसे simplify करेंगे आप देख सकते हैं अब हम इसको simplify करेंगे तो कैसे simplify करेंगे तो उसके लिए हम क्या करेंगे यहाँ पर हमको circumference find करना तो यह जो circumference है वो circumference क्या हो जाएगी circumference की बात करता है length of change circumference का मतलब क्या हो जाएगा the length of chain actually यहाँ पर आपको क्या find करना है एक बार हम question को पढ़ लेते हैं अब आपको question change करके भी देख सकता है अगर circumference की बार हम इसकी value find करते हैं आपको chain की length पढ़ तो आपको chain की length पूछ रहा है तो chain की length पूछ रहा है ना like b plus यह हो जाएगा a c b अब यह दौना values हमारे पास में यह आ रहा equation number second और यह आ जाएगा equation number first तो equation number first में हमने जो यह value find किया था that is the 4 by 3 pi a हो जाएगा तो यहां साम इस value को put करेंगे तो यह क्या हो जाएगा 4 by 3 like यह ऐसे हो जाएगा 4 by 3 pi a प्लस यह क्या हो जाएगा 3 a यह आ जाएगा आपके पास में यहाँ पे 3 a अपोन यह हो जाएगा log of 2 plus root 3 और जब हम इसको जैसे आपको question ने प्रूव करने के लिए का है अगर हम उस पॉर्म में लिखना चाहता है लाए कि यह वाला कह रहा है तो आप यहां से क्या कीजिए a को common ले लीजिए तो आप एको common लेने पर क्या बन जाएगा a को common लेने पर 4 by 3 pi प्लस यह हो जाएगा 3 by log of 2 plus root 3 इस टाइप से आप इस question को बिल्कुल इजिली यहाँ पे solve कर सकते हैं आपको यह ध्यान रखना है कि question कह गया रहा है आपसे क्या पूछ रहा है और आपको क्या करना है यह बस आपको clear होना चाहिए कि हम question में क्या कर रहा है तो इससे आप बिल्कुल इजिली question को solve कर सकते हैं अब आता है आपके पास में question यहाँ पे कि यह important result भी है यह result हम question में use भी करता है तो आपको इसको थोड़ा अच्छे से करना चाहिए तो बात करता है इस question के बारे में और यह question आपको कह रहा है a uniform string a uniform string of a weight w, w इसका capital w weight है is suspended from two points at the same level यह same level के दो point a and b से क्या रहा suspended है and the weight w dash is attached to its lowest यहाँ पे w dash जो है उसको lowest point पे attach किया गया है यहाँ पे like यह point जो है वो उसको ठीक है तो attach to its lowest point if alpha and beta now the inclination the angle of inclination of the horizontal to of the tangent at the highest and the lowest point highest point पे उसका जो है alpha है और lowest point पे value है वो कितना है यहाँ पे angle of inclination वो यहाँ से like beta है तो देख सकते है आप यहाँ पे यह कह रहा है उसकेस में हमको यहां पे क्या करना इसका value find करना तो देखें सबसे पहले हमको यह देखना होगा कि इसके weight क्या क्या जिखो generally w weight आपको क्या कह रहा है यहाँ पे string का weight हो जायगा तो मैं हाँ आप लिखेंगे w is the weight of w is the weight of let the length of string is equal to 2L तो जो उसका weight per unit length होगा तो the weight per unit length तो weight per unit length का जो value आएगा वो आजाएगा 2LW यह उसका value आजाएगा क्योंकि हमने W यहाँ पर like this is not small W this is the capital W तो यह W हमने इसका weight consider किया है यह इसका W हो जाएगा तो यह आगे हमारे पास में weight per unit length क्योंकि यह आगे चीज काम आएगी अब यहाँ से आप देख सकते हैं हमने आई एक point consider किया यह दूसरा point consider किया है अब यह इसके क्या हो जाएगा यह T1 tension हो जाएगा same as it is दूसरा T2 tension हो क्योंकि दौनों एक ही vertical like एक ही equal position पे लिया गए अब हमने क्या क्या यार W यहाँ से लटका दिया और string पे W लटका है तो वो string क्या हो गई यहाँ से इस type से नीचे हो गई यह catenary अब ऐसे बनेगा यह जो आप catenary देख रहे हैं अब इस point से होते वे जाएगा यह जो L point आप देख रहे हैं अब इस L point से होते वे वापस ऐसे उपर जाएगा तो यह वाला क्या हो गया एक बार यह lowest point होगा एक बार यह lowest point होगा after the suspension of the W dash करने के बाद में वो क्या हो जाता इस L point पे आ जाता तो हम question को start करते हैं अब सबसे पहले तो यह आगया हमारे पास में W और यह जो W है इसका weight जो होगा यह जो आप capital W देख रहे हैं उसको हम क्या कह देते हैं यह chain का हो गया अब एक काम कर सकते हैं यहां से हम क्या करते हैं इसको small W let कर लेते हैं या फिर एक काम करते हैं weight जो आपके पास में एक part ये ये एक पार्ट क यहायंगा,्ध यहाई ल९ॉऑ औरू पार्ट का का ओजा है कि यहाँ पे वही काम कर सकते आ हैं प्र यह प्र प्रकार यहाँ है अब हम क्या करते हैं यहाँ टोड़ी नीचे होगे है जिसको वह 1 नाम दिया अल अम् पे उसका टैंसन देखेंगे कि कि यहापgefואחा सिखा लाइक यहे बात करते हैं लिए जा यहाँ पे है और यहांगे बढ़ता है अब क्या करते हैं यहां इसको क्लविफाय करना है तो यह क्लिफाय क्रेंट में बात करते हैं Σबसे वेक्वीडियरम में होता तो यहां पे j這個 आपई त्विवीडिय में आहां इस दो जो यहां पए टुच कोंपोनेंट्स हुए गया चलो पहले लिख देते हैं by equilibrium तो क्या है काफ बाइ क्वीडियूडियम सारह फोक्राइब में होता है तो क्या हो जाएक यहां वटिकली डाउनवर्ड तो वह क्या हो जाएगा तो टीवन साइन ओफ बीटा अब देखो बीटा कैसे हो गया यह बात हमको समझना पड़ेगा क्यों यह एंगल बीटा है तो यह वाला एंगल भी क्या हो जाएगा इसलिए वह क्या हो जाएगा साइन बीटा हो जाएगा तो टीवन साइन बीटा हो जाएगा अब वो टू क्यों हो रहा है उसको भी हम यहां पर समस्ता क्योंकि हम यहां पर जो है वेल्यू सारी डबल ले रहे है ना डबल ले रहे है ना लैंथ भी हमने डबल ली इसलिए वो टू हो जाएगा और यह हो जा से होगा w is equal to 2WL यह लिखेंगे तो डबली एल होगया मतलब यहां से यह जो 2W है इस 2W का मतलब क्या होगय या फिर अगर मैं यहां से यह 2W है मैं क्या लिख सकता हूं अगर मैं यहां से 2W की वेलीव निकालता हूं यह यह दू जो लिख सकते हैं इसी टाइप से हम s का value निकाल देंगे यहां से तो हम अगर s का value निकालते हैं तो वो क्या आ जाएगा like s का value अगर मैं यहां से निकालता हूं तो वो आ जाएगा l okay s का value हम यहां से निकालेंगे तो यह w dash के equal है पूरा एस जो value है, S is the arc length, S जो क्या arc length है, कोई भी point के बीच के आप ले सकते हो, कोई भी point के बीच के, like A तक की क्या दो, या फिर किसी point तक के बीच की arc length है, ठीक है, या फिर यहाँ पे यह जो point ले रहा है, यार यह इसको P मान लो, यार यहाँ तक की arc length है, अब देखें, यहाँ पे at point, अगर मैं A की बात करता हूँ, तो A पी क्या बन रहा है, alpha angle बन जाएगा, यह वाला angle क्या alpha है, तो यहाँ पे जो angle बनेगा, वो angle क्या हो जाएगा, उसका alpha angle हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा, उसके corresponding angle alpha होगा, तो यह क्या हो जाएगा, S plus L, यहनि की S, Arc length plus, उसकी length cutnery की, तो S plus L जो बनेगा, वो क्या बन जाएगा, C tan alpha हो जाएगा, equation number 1, similarly अब बात करते है, at point L, उसका lowest point जो होगा, वो क्या हो जाएगा, वहाँ पे L 0 हो जाएगा, वहाँ पे क्या हो जाएगा, lowest point हो, तो वहाँ पे सिर्फ arc length लेंगे, तो क्या हो जाएगा, S is equals to E, आजाएगा, आपके पास में, C tan beta हो जाएगा, उस point पे, और यह आजाएगा, यहाँ पे equation number 2, अब हम क्या करेंगे, equation number 1, minus equation number 2 करेंगे, तो यह हो जाएगा, L is equals to C common आजाएगा, यहाँ आजाएगा, आपके पास में, 10 alpha minus 10 beta, अब हम क्या करेंगे, equation number 1, और equation number 1, इसमें value put करेंगे, तो यह value put करने पर, आपको क्या मिल जाएगा, like C tan beta is equal to, यह हम का से ला रहा है, by equation number 2 and first, 2 and first, 10 beta, अब इस C का use हम कहा करेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पर, C का use कर देंगे, हम यहाँ पर equation number 3 में, तो क्या करेंगे, put in equation number 3, हम यहाँ पर equation number 3 में, value put करेंगे, तो equation number 3 में put करने पर, L is equals to यह हो जाएगा, LW dash upon W, 10 beta, और यह हो जाएगा, आगे आपके पास में, 10 alpha minus यह हो जाएगा, 10 beta, और यहाँ से आप देख सकते हैं, L से L cancel हो जाएगा, और यह हो जाएगा, W upon W dash, इसको यह उपर चला जाएगा, और वो निच्चे आजाएगा, ओके W upon W dash हो जाएगा, और यह क्या हो जाएगा, यहाँ पर, 10 alpha upon 10 beta, और क्या हो जाएगा, यहाँ पर, minus 10 beta upon 10 beta, हम इसको अलग अलग कर देंगे, तो यहाँ से आपको क्या निकालना है, आपको यहाँ से निकालना है, 10 alpha upon 10 beta, ओके, और क्या हो जाएगा, यह यहां पर 1 हो जाएगा, यह 1 जब उदर जाएगा, तो प्लस का हो जाएगा, तो यह हो जाएगा, डब्ल्यू अपॉन, यह क्या हो जाएगा, डब्ल्यू अपॉन, डब्ल्यू डैस, प्लस वन हो जाएगा, इस type से आप इसको यहाँ पर prove कर सकता है और यही हमको यहाँ पर prove करना दा तो यह आप देख सकता है यह प्रूव करना दा, तो यह आप देख सकता है, यह अब यह important result होता है कि ध्यान रखें कि जब भी आपके पास में एक weight, जब भी cutnery के उपर एक weight W- लटका दिया जाता है या पर कोई भी एक extra weight लटका दिया जाता है तो उस condition में जो angles का relation होगा यानि कि यहाँ पर directrix से angles बंढ रहे हैं उन angles का relation जो होगा वो always क्या होगा total weight of the catenary upon the external weight plus one हो जाएगा यह एक relation है इसका use हम आगे questions में और जगे भी कर सकते हैं तो यह था हमारा third question now अब हम आते हैं fourth question के बारे में तो देखो fourth question क्या है it is very important question और बिल्कुल easy question है अब हम इसको कैसे करेंगे तो देखो fourth question में आपको करना क्या है question है आपके बास में कि a uniform chain of length L length किसकी उतनी उसकी L length है hang between two points A and B A and B के बीच में उसको लटकाया गया है which are a horizontal distance which are at the A horizontal distance A जो है उनके बीच के horizontal distance है from a point from one point with B एक point से उसकी L length जो है वो A है और कहा रहा है one another उसके बीच के नदा A horizontal distance from another point one another point फिर कहा रहा है with B a vertical distance B point B से उसकी vertical distance क्या है B है तो above the A यानि कि point B से A की अब जो vertical distance है वो small B है और जो horizontal distance वो कितनी है point A से B की वो A है so that the parameter of the catenary is given by the like जो parameter होगा catenary का वो आपको इससे देना है यानि कि इससे solve करना है तो यह आपको जनरली प्रूफ करना कैसे करेंगा सबसे पहले diagram को समझने कोशिश कीजिए diagram में क्या है आपके पास में कि यह B point है B point के coordinate हो जाएंगे X2 and Y2 यह आपके पास में X2 and Y2 नहीं होगा यह X1 and Y1 होगा आप इससे समझे X1 and Y1 होगा अब यहाँ से catenary को actual महसे लटकाया गया था अब आप देख सकते हैं कि इसका जो होरीजिंटल length है यह यानी कि यह वाला length यह क्या है यार यह हो जाएगा X1 यह हो जाएगा X2 similarly अब यहां पे यह वाला length नहीं B points से यह वाला length पूरा क्या हो जाएगा एक Y2 हो जाएगा और ये वाला length क्या हो जाएगा y1 हो जाएगा हमको क्या करना है इनका difference find करना सबसे पहले होता हम difference find कर लेता हम सबसे पहले क्या लिखेंगे यहाँ पे जो a v part ना वो a v part जो है वो किसका part है catenary का part है और उसकी length कितनी है यार s है यह a है यह v है इसका part जो length है arc length किती होगे इस point के लिए s होगे दूसरा हम यहाँ पर बात करते है vb के बारे में vb जो होगा वो क्या हो जाएगा s plus l हो जाएगा क्योंकि यह वाले distance अमने यहां से l consider कर दी है तो vb कितना हो जाएगा s plus l हो जाएगा अब यह दो equation आगई हमारे पास मैं सामने let कर लिया है जिसके आपको दिया वाय question के according यहां से क्या करना है आपको a point का coordinate क्या हो जाएगा x1 y1 और b point का coordinate क्या हो जाएगा x2 y2 हो जाएगा हमको क्या करना है इनका difference निकालना लाइक हमको क्या करना है एक तो lm निकालना है तो यार जो lm होगा या फिर आप lm कहादो या an कहादो ln कहादो या an कहादो या यह वाला distance यह वाला distance वो क्या हो जाएगा an हो जाएगा रोगो कैसे निकलेगा x2 minus x1 horizontal जो distances है उनका difference तो यार an का value क्या मिल जाएगा x2 minus x1 हो गया यह और दूसरा हम बात करना चाहते है यहाँ पर bn के बारे में ओके यहाँ से क्या करेंगा bn का value निकालेंगे तो bn का value क्या हो जाएगा उसको यहाँ पर समझता है तो यार bn का value हो जाएगा हमारे पास में y2 minus y1 हो जाएगा यह हो जाएगा bn का value अब हम इसको यहाँ से कैसे simplify करेंगे अब आप देखें यहाँ पर हम क्या करेंगे इसको solve करने के लिए यहाँ पर y2 minus y1 हो गया यह आप देदी जे इसको equation number 1 अब करना क्या है actually आपको क्या पूछ रहा है यहाँ से relation आपको देखना है क्या प्रूव करना है sin hyperbolic sin hyperbolic एक ही question एक ही मलब like s और जब आपको s भी given है और sin hyperbolic तो आप एक relation का use कर सकते हैं और वो relation है यहाँ पर by the relation of s is equal to c sin hyperbolic x upon like x upon c यह value होता है आपको पास अब देखो करना क्या है यहाँ पर अब सबसे पहले हम बात करते है at point b जो b point हो उसका highest point तो यहाँ पर लिखते है at point b तो b point पर जो इसका value हो जाएगा क्या हो जाएगा s b is equal to c sin hyperbolic x b upon c यह value हो जाएगी x b like x b क्या हो जाएगा b point के लिए x की value x 2 हो जाएगे upon y हो जाएगा यह value आगे हमारे पास में s b मतलब क्या हो गया s b मतलब v b like इसी को हम s b कहेंगे तो यह कितना है आपके पास में s plus l तो यह क्या हो जाएगा c sin hyperbolic x 2 upon c यह आजाएगा equation number 1 similarly अब इसी को हम apply करेंगे at point a तो यह क्या हो जाएगा sa हो जाएगा यह हो जाएगा c sin hyperbolic x 1 upon c क्योंकि यह point के लिए जो इसका यहाँ पे like x axis पर जो distance हो कितनी x 2 है और x 2 equation number 2 इसको नहीं कहेंगे अब यहाँ से s कितना है यह yes sa की value ऐसी तो है तो यह क्या हो जाएगा c like sine hyperbolic यह हो जाएगा x 1 by c this is equation number 2 अब हम क्या करेंगे c का value निकालना है तो क्या करेंगे equation number 1 minus equation number 2 करेंगे तो s cut हो जाएगा यह हो जाएगा l is equals to c sin hyperbolic x 2 upon c minus यह हो जाएगा sin hyperbolic x 1 हो जाएगा X2 और यह हो जाएगा X1 यह हमने यहाँ पर इसको simplify कर दिया, अब हम क्या करेंगे यहाँ पर, यह इतना लिखने के बाद में आपको क्या करना है, L का value मिल गया अब हम क्या करेंगे यहाँ पर cos का formula यूज लेंगे, जैसे sin है वैसे cos cos का value यूज लेंगे तो क्या करेंगे, relation कौन सा है Y is equal, क्योंकि देखो coordinate, Cartesian coordinate पर हमारे पास हो एक तो एक ता X का relation, एक ता Y का relation तो क्या हो जाएगा, Y is equal to C cos X by C, same as it is, जैसे X का होता है, वैसे ही Y का होता है तो हम क्या करेंगे, इसका value निकालने के लिए क्या करेंगे, same way काम करेंगे इसको point B पे लेंगे पहले, तो यह हो जाएगा at point B, यहने कि lowest point हो जाएगा तो यह क्या हो जाएगा, Y B is equal to Y B मतलब क्या हो गया, Y 2 इसको Y B लिखेंगे, तो यह हो जाएगा तो by C हो जाएगा, this is equation number 3 and then हम बात करता है, यहाँ पे at point A के लिए, तो at point A क्या हो जाएगा, यह यह क्या हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा, C cause hyperbolic X1 upon C हो जाएगा this is equation number 4 अब यह जो equation number 4 आईए, हम यहाँ से क्या कर सकते हैं, कि Y 2 minus Y1 कर देंगे cos hyperbolic X1 upon C यह value मिल गया, आपको equation number, इसको मैं क्या देता हूँ यहाँ पे like 3 यह हो जाएगा 4 यह equation हो जाएगा 5 and then यह मिल गया हमको equation number 6 अब हम क्या करता है, कि अब यह वाला जो value है ना यार यह आपको question में given है, देखें आप यहाँ पे, कि यह जो यह क्या हो जाएगा, B हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा, A हो जाएगा, horizontal difference कितना है A है और vertical difference B है तो यह इसकी जगर हम क्या लिख सकता है B लिख सकता है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे L, अब देखो, जब भी अब देखो, यहाँ पे एक formula बनेगा वो formula क्या बनेगा cos hyperbolic square x minus sin hyperbolic square x, उसका value 1 होता है जैसे sin square dita plus cos square dita 1 होता वैसे इसमें minus होता हो क्या, cos minus sin ठीक है, cos hyperbolic minus sin square अब आपको 1 मनाना है, तो यहाँ पापके पास मैं cos है, sin है, तो सबसे पहले क्या करिए आप इसका square करिए, तो हम क्या करेंगे कि equation number 3 का square करेंगे, और क्या करेंगे, या फिर यह काम करेंगे, equation number 3 का square मैंसे इसको less करिए actually हमको चाहिएगा हमको यहाँ पे चाहिएगा हमको यहाँ पे चाहिएगा L square minus B square तो हमारे पास में L B है B B है तो हम क्या करेंगे यहाँ पर L square minus B square कर देंगे तो क्या करेंगे equation number 3 का square करेंगे उसमें से equation number 6 के square को less कर देंगे तो मतलब क्या हो जाएगा L square minus B square हो जाएगा और अब इस पूरे term का square करेंगे तो यह C square common आ जाएगा c square को बार लिख देंगे फिर क्या आ जाएगा, अंदर आ जाएगा sin hyperbolic x by c minus यह हो जाएगा, sin hyperbolic x2, like this is x2 and this is x1 by c इसका square करना, minus क्या करना उसमें c square बारा आ गया minus क्या करना, cos hyperbolic x2 by c, minus यह क्या हो जाएगा, cos hyperbolic x1 by c हो जाएगा, इसका square करना आपको, अब हमको क्या करना है, इसको simplify करना है, जो all square, call दो a minus b का all square है इसको simplify करेंगे, तो यह आ जाएगा l square, इसको जब खोलेंगा यहाँ पे इसका all square, तो यह हो जाएगा l square minus b square is equal to c square common आ गया, c की value हम put कर सकते हैं, क्योंकि c की value हमने find क्या है, आणा, c यहाँ पे find नहीं, find करने की विजरूत नहीं है, आणा, c तो given है आपको आपको, आपको, तो क्या हो जाएगा, c square is equals to, यह हो जाएगा, यहाँ पे sin hyperbolic square x by c plus यह हो जाएगा, sin x2 है, this is not x, this is x2, sin hyperbolic square x1 upon c, आणा a square plus b square minus 2 minus 2 hyperbolic x2 by c, और यह हो जाएगा sin hyperbolic x1 by c हो जाएगा, minus क्या हो जाएगा, इसमें से यह term होगा, अब यह minus होगा तो क्या हो जाएगा, minus, minus लगावा है तो यह हो जाएगा, cos hyperbolic x2 by c, और क्या हो जाएगा minus यह हो जाएगा, cos hyperbolic x1 by c, इसका भी square हो और आगे आजाएगा प्लस यह हो जाएगा कॉस like प्लस कॉस hyperbolic x1 by c and कॉस hyperbolic x2 by c यह प्लस कैसे हो जाएगा यहाँ पे देखो यह माइनस जब अंदर जाएगा तो क्या हो जाएगा a square plus b square minus 2ab को क्या कर देगा यह माइनस a square minus b square plus 2ab तो यह इस टाइप से माइनस जब अंदर multiply होगा तो यह क्या हो जाएगा अब आपको क्या करना इसको simplify करना आगे तो हम क्या करेंगे यहाँ से इसको solve करेंगे तो यह हो जाएगा l square minus b square अब आप एक नोट करेंगे यहाँ पे यह क्या है, प्लस sin hyperbolic x2 upon c, इधर आप देखेंगे, तो यह है minus cos hyperbolic x2 upon c, तो हमारे पास फर्मूला तो क्या है, cos में से sin minus होना चाहिए, तो 1 आएगा, तो अब sin में से cos आएगा, तो क्या आएगा, minus 1 आजाएगा, तो Egypt Pulse 2 में क्या हो जाएगा, यहाँ पर c square minus 1 हो जाएगा, similarly अब आप इसको देखें, यहाँ पर यह x1 by c है, और यह भी क्या है, cos hyperbolic square x1 by c है, तो यहाँ पर भी क्या आजाएगा, minus 1 आजाएगा, और यह जो formula बन रहा है, यहाँ पर यह वाला जो formula बनेगा, 2 sin hyperbolic x2 by c, sin hyperbolic x1 by c, plus 2, और यह जो पूरा formula बनेगा, यह formula बन जाएगा, 2 cos hyperbolic x2 minus x1 upon c का formula बन जाएगा, आप इसको simplify भी कर सकता है, यह hyperbolic identity होते है, hyperbolic trigonometry की, ओके, तो यह आपको ऐसे question को solve करनेगा, अब हमको क्या करना है, जो proof करना है, उसके लिए बात करेंगे, तो क्या करेंगे, यहाँ से, यह जो value है, यह minus 1 minus 1 बाहर आजाएगा, तो यह हो जाएगा, l square minus b square, minus 1 minus 1 बाहर आते हैं, minus 1 minus 1 minus 2 हो जाएगा, उसमें से हम 2 को बाहर ला रहे हैं, 2 को पूरे को common ले रहे हैं, यहाँ फिर एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे हमारे पास में plus, sorry, यह जो formula बनेगा न, यह plus का होगा, minus थोड़ी होगा, यह cost मैं से sin minus, यह plus का formula होगा, यह plus आ जा जब 2 बाहर जाएगा, तो 2 c square, like हम इसको पहले एक बार थोड़ा expand करके लिख देते हैं, तो यह हो जाएगा, c square यह हो जाएगा, minus 2, और यह आ जाएगा, plus of 2 cos hyperbolic x2 minus x1, x2 minus x1 by c हो जाएगा, और यहाँ से क्या करेंगे, l square minus b square हो जाएगा, हम यहाँ से क्या करना है, 2 को common ले रहे हैं, तो 2 को common लेंगे, तो 2 हो जाएगा, c square, minus 1 plus, यह हो जाएगा, cos hyperbolic x2 minus x1 by c, अब यह हो जाएगा, अब आपको क्या करना है, यहाँ से हम क्या करेंगे, जो हमारे पास में, like, cos, अब चलो, यह एक formula बन रहा है, आप इसको ध्यान से देखें, तो l square minus b square is equal to 2 c square, यह है, cos hyperbolic x2 minus x1 by c minus 1, देखो, हमें से आपके एक formula होता है, 1 minus cos theta is equal to, like, 1 minus cos 2 theta is equal to 2 sin square theta by 2, sorry, 2 sin square theta, अना, यह वाला formula होता है, 2 sin square theta, but, जब भी hyperbolic function होता है, तो क्या हो जाएगा, cos hyperbolic 2 theta, minus, यह हो जाएगा, 2 theta, और minus, यहाँ पर क्या जाएगा, यहाँ पर minus 1, is equal to, यह क्या हो जाएगा, यहाँ पर 2 sin hyperbolic square theta, तो यह actually hyperbolic में उल्टा होता है, तो जब यह 1 minus है, तो वह हो जाएगा, minus 1, तो क्या हो जाएगा, अब यह जो formula बनेगा, यह वाला किसका formula बन जाएगा, like, l square minus b square is equal to 2c square, यह formula बनेगा, 2 sin hyperbolic a by 2c, अब देखो, नीचे 2c क्यों आया, क्योंकि यहाँ पर यह half angle formula होगा, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, half angle बन रहा है, क्योंकि यहाँ पर यह c है, यह क्या बन रहा है, वाईस साब, cos hyperbolic theta minus 1, तो theta, यहाँ पर 2 theta है नहीं, अगर 2 होता, तो क्या आता, यहाँ पर 2 sin hyperbolic square आता, बट यहाँ पर 2 नहीं, इसलिए क्या हो जाएगा, theta by 2 हो जाएगा, तो 2 से multiply होगा, तो क्या हो जाएगा, 2c हो जाएगा, इस प्रकार यहाँ पर यह पूरा concept clear होता आपका, और एक question भी proof हो जाएगा, और यह यह concept clear होती है, आप बल्कुल easily इ square, यह हो जाएगा, root 2, ओके, यह आजाएगा, आपके पास में, root 2 हो जाएगा, और यह आजाएगा, c, और यहाँ से, अच्छा, यह root 2, root 2, 4 हो जाएगा, यार, root 2, root 2, 2 आजाएगे, यानि कि यह 2 and 2 multiply होगा, तो 4 बन जाएगा, तो अगेन आपको 2 ही मिलेगा, c, और यह हो करना था, so I hope आपको यह जो पूरे question है, वो अच्छे लगा होंगे, और यह very important questions है, अगर आप इनको कर लेंगे, तो सायद हो सकता है, इन मैस आपको 3 या 4 question आपको exam में देखने को मिल जाए, इस chapter में 100% यह question आता है, so thanks for watching this video, keep watching MS Maths, and subscribe to the channel MS Maths.